Hello friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए यहाँ पर ली है मैंने पुदीने की पत्तियाँ हैं और ये लिया है यहाँ पर मैंने पालक है। पालक को आपको पीछे की डंठल होती है वो निकाल देना है, पत्तियाँ लेना है। ये लिए है मैंने लहसुन और नींबू लिया है और इसके बाद यहाँ पर ली है मैंने ये अदरक ली है और एक लेना है आपको टमाटर। फ्रेंड्स, वो मैं रेसिपी बताने वाली हूँ, बहुत ही फ़ायदेमंद रेसिपी है और टेस्टी भी बहुत लगती है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बनाकर ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले पालक को और पुदीने को अच्छे से थोड़ा गुनगुने पानी से आपको वॉश करना है, क्योंकि इसे हम गर्म करके नहीं बनाएंगे, ऐसे ही बनाएंगे। इसीलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसको गुनगुना पानी डालकर स्टरलाइज कर लेना है ताकि अच्छे से पुदीना और पालक साफ़ हो जाएं। अच्छे से साफ़ हो जाने के बाद में इसे हम एक छन्नी में निकाल लेते हैं और फिर इसको छन्नी में निकालने के बाद में फिर से हम दोबारा से इसको पानी डालकर, साफ़ पानी डालकर एक बार और अच्छे से धो लेते हैं। इसके बाद एक जूसर में जार में लेकर आपको, आप चाहें तो चटनी वाले जार में भी इसे बना सकते हैं चटनी जैसी। मैं यहाँ डायरेक्ट इसमें डाला है मैंने जूसर वाले जार में और इसमें हम डाल देते हैं अब ये मैंने अदरक और दो कली लहसुन के लिए हैं, तो ये इसमें डाल देते हैं। इसके बाद इसमें डाल देते हैं एक कटा हुआ टमाटर और दो ग्लास पानी। बस इतना डाल के इसे हमें पीस लेना है। देखिए अच्छे से ये पिस जाता है बारीक। इसके बाद इसे हमें करना क्या है, तो इसे हमें फ्रेंड छान लेना है। तो यहाँ पर एक छन्नी लगाई है मैंने और इस तरीके से इसे छान लीजिए। बहुत टेस्टी लगता है क्योंकि इसमें जो पुदीने का फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है। आपको इसमें पालक की पत्ती का स्मेल बिल्कुल समझ में ही नहीं आता है और बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा पानी और डाल के इसे छान लिया है और जो ऊपर का बचेगा फ्रेंड्स इसको और हम एक दो बार पानी और डालकर साफ़ कर लेंगे, फिर जो बचेगा उसको हम अलग कर देंगे। देखिए मैंने छान लिया है, ऊपर का मैं अलग कर देती हूँ, थोड़ा सा पानी और डाल के छान करके, और इसको मैं अलग कर देती हूँ। फ्रेंड्स बहुत फ़ायदा करता है क्योंकि इसमें पालक होता है जो कि हमारे आयरन को कमी को पूरा करता है, आंखों के लिए फ़ायदेमंद है। पुदीना होता है जो कि पेट के लिए ठंडक पैदा करता है। तो इस तरीके से कुल मिलाकर ये बहुत ही संजीवनी जूस नाम दिया है मैंने इसे। तो देखिए अच्छे से हमारे तैयार हो चुका है। तो अब इसमें हमें डाल देना है नमक, थोड़ा सा काला नमक, और ये डाला है मैंने सेंधा नमक। इसमें आपको मिर्ची का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। ये लिया है आधा नींबू, इसे हमें निचोड़ कर इसमें डाल देना है, इससे इसका टेस्ट और बढ़ कर आएगा। तो ये मैंने नींबू का रस इसमें आधा डाल दिया है। अच्छे से छान लेते हैं इस रस को और इसके बाद इसको हम मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद में आप चाहें तो इसमें आइस डाल सकते हैं और नहीं तो इसे आप बिना आइस के ऐसे ही पीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर बना कर देखिए इस रेसिपी को आप। तो अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। देखिए हमारा ये हेल्थी संजीवनी जूस बनकर तैयार है। आप भी बनाकर देखिए।